हलो एवरिवन, आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू एक्सिस सर्वर रिमोटली इफ फायरवाल इस आन तो वीडियो को शुरू करते हैं आज की बहुत इंपोर्टन बात जो मैं आप लोगे से शेयर करना चाहता हूं इस चैनल की जितनी भी वीडियोज हैं उन सब के पीछे मेरे अकेले का कोई हाथ नहीं है हम एक टीम हैं बेसिकली मैंने इस चैनल का नाम भी इसलिए रखा दा है माई आइटी टीम तो मैं अकेला संगल बंदा नहीं हूं इसके पीछे और भी दो तीन लोग हैं जो काम कर रहे हैं मेरे बहुत अच्छे दो तीन दोस्त हैं जो मुस्तखिल जो हैं हमारा वाट्टसप ग्रूप है उसको एंटर्टेन कर रहे हैं एक लड़का है जो फेस्बुक पोस्ट देखता है तो आप लोगों से बस इतनी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो का लाइक कर दिया करें आपका लाइक जो है बिसिकली हमें मोटिवेट करता है मजीद वीडियोस बनाने के लिए आई होप आप लोगों समझ माया होगा कि मैं क्या आप लोगों से कहना चाह रहा हूं आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ सबसे पहले मैं आप लोग एक चीज़ सेक करा देता हूं मेरे पास विंडोर सर्वर है टूथाजन सेल और इसकी फायरवाल आन है ठीक है तो हम चेक करते हैं कंट्रोल पैनल में जाते हैं फायरवाल में जाते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि इसकी फायरवाल जो है वो इस टाइम आन हुई भी है ठीक है और मुझे इस सर्वर का रिमोट चाहिए तो वो मैं किस्ताना से लूँगा आज मैं आपको वो बताने वाला हूँ आज की वीडियो की कुछ बेसिक स्टेप्स होंगे तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि काइनली इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा ताके आप समझ सकें सारे स्टेप्स मैंने किस तना से परकॉर्म किये हैं सबसे पहले मैं आपको फायर वाल च्यक कराती है अब मैं आपको चैक कराता हूँ इस सर्वर की आई पी ठीक है आप देख सकते हैं कि इस सर्वर की IP ए हंट है ठीक है आ रहा था यह इंची पिंग करेंगे 1921680.100 उस सर्वर की IP है एंटर करते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कि अभी तो पिंग का रिप्लाय भी नहीं आ रहा है सबसे पहले हम पिंग का रिप्लाय लेकर आएंगे उसके बाद सेकंड स्टेप होगा कि हम रिमोट के चेक करेंग उस सर्वर का तो वापस चलते हैं अपने सर्वर पर मैं अपने सर्वर पर आ चुक हूँ अब हम जाएंगे कंट्रोल पैनल में और यहां से सेलेक्ट करेंगे विंडोस फायर वाल को यहां पर लेफ्ट साइट पर आपके एक आप्शन आ रहोता है एडवांस सेटिंग का इ इन बाउंड जो भी हम काम करेंगे वो इन बाउंड के अंदर करेंगे ठीक है इस टाइम फिलाल जैसे ही मैंने इन बाउंड पर क्लिक किया है लेफ्ट साइट पर मेरे काफी सारे रूल्स आ रहे हैं फायर वाल के यहां पर आप देख सकते हैं कि एक रूल है फाइल एंड शेरिंग बाकी ब्रैकेट में लिखा है इको रिक्वेस्ट आई सी एम आई पीवी फोर डैश इन यह जो रूल है यह रूल अगर डिसेबल होगा तो आपकी पिंग नहीं आएगी इसको इनेबल कर देंगे तो पिंग आना शुरू हो जाएगी इसको इनेबल करते हैं अब क्लाइट मेशीन पर जाकर देखते हैं आप देख सकते हैं मैंने टी की कमांड के साथ सर्वर की आई पी लगाई थी तो पिंग का रिप्लाय आना शुरू हो चुका है अब हमारा सेकंड स्टेप है हमें रिमोट लेना इस सर्वर का पिंग आ चुका है अब हम रिमोट ले की विए कनेक्ट करते हैं आप देख सकते हैं कि मेरे पास एरर आ चुका है क्योंकि मैंने अभी तक फायर वाल में जाके जो है वो रिमोट का रूल इनेबल नहीं किया है तो वापस चलते हैं पनी सर्वर मशीन पर अब हमें इन बाउंड के अंदर ही रहना है और यहां पर कि आपके पास है कि रिमोट के सेशन में आ जाएगा जहां पर शार मॉट के रूंड ऐसे यहां परक्क पास एक रूल आ रहाँ होगा यह रहा Как रिमोट डेक्स ट्स्कॉल यूसर मॉड बीस्पी इन और यूडी इन इन दोनों रूल को आपनेने लिक्र करना है यहां पर क्ल और वहाले रूल को भी नेबल कर लीज़ेगा अब हम चलते हैं अपने क्लाइंट पे और चेक करतें कि रिमोट आ रहा है या नहीं मैं अपनी क्लाइंट मशीन पे आ चुका हूं दो बार से ट्राइब करते हैं रिमोट लिने की रिमोट आ चुका है पासफट डालेंगे सर्व सर्वर का रिमोट आच चुका है आई होप आप लोग का समझ माय होगा किस तरह से हम फायर बॉल में जाके पिंग के और रिमोट डेक्शॉप के रूल्स को इनेबल करते हैं अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसको लाइक कीजेगा चैनल को कीजेगा बैल आइकन पर क्लिक कीजेगा ताके मजीद आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो